नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel dev GK tricks में। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर हमेशा की तरह हिंदी का फुल टेस्ट लगाएंगे, जहाँ पर आपके 50 प्रश्न होते हैं। काफ़ी अच्छे प्रश्न हैं। जितने लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं सभी लोग वीडियो लाइक कर दें, शेयर भी कर दें। आवाज़ आ रही है हमारी? आवाज़ आ रही है? चलिए, आवाज़ आ रही हो तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए, ओके। चलिए, यहाँ पर आपका प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन हाथ का पर्यायवाची है? हाथ का पर्यायवाची है। चलिए सभी लोग साथ में जवाब दीजिएगा। तो हाथ का पर्यायवाची यहाँ पर कौन सा? तो देखिए, पाणी, रोशनी, अंश और माली। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका ये पाणी होता है। ठीक है, पाणी ऑप्शन आपका हो जाएगा, ए नंबर आपका हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? कौन सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। तो यहाँ पर आपका देखो रवि, दिवाकर, भास्कर होता है, दिन नहीं होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन आपका हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, ए नंबर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? किसकी वर्तनी शुद्ध है? और यहाँ पर आपका दिया गया है अनुगृहीत, पूर्णिमा, तिरस्कार और अंतर्राष्ट्रीय। और इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए नंबर है, अनुग्रहित यहाँ पर बिल्कुल सही है, जिसका जवाब ए आ रहा है बिल्कुल सही है। यहाँ पर गलतियाँ क्या हैं इसको देख सकते हैं कि जो पूर्णिमा है ये आपका गलत था, शुद्ध पूर्णिमा इस प्रकार से लिखा जाता है। तिरस्कार तिरस्कृत होता है, तिरस्कृत, और अंतर्राष्ट्रीय इस प्रकार से लिखते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि वैदेही वनवास किसकी रचना है? वैदेही वनवास किसकी रचना है? चौवन का जवाब और सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए नंबर, अयोध्या सिंह उपाध्याय। किसकी रचना है आपकी? तो अयोध्या सिंह उपाध्याय की रचना है। ऑप्शन आपका हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? दंत नहीं है। और यहाँ पर दंत नहीं है, देखो ता है, ना है, दा है और आपका टा। तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका यहाँ पर डी नंबर टा हो जाएगा, ये आपका दंत नहीं है। ठीक है, टा, ये टा जो आपका आता है ये मूर्धन्य के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, आलस्य का विशेषण शब्द क्या होगा? आलस्य का विशेषण शब्द बताना है, सभी लोग साथ में जवाब दीजिएगा। आलस्य का विशेषण शब्द क्या होता है?
तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा आलसी होता है, ठीक है, आलसी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन तत्सम शब्द है? कौन तत्सम शब्द है? कौन तत्सम शब्द है? आश्चर्य, हाथ, कं, कंघा, कंधा और आंसू। और तत्सम पूछा है, तत्सम हो जाएगा आपका यहाँ पर ए नंबर आश्चर्य, ठीक है, आश्चर्य जो आपका है ये आपको कैसा आपका यहाँ पर तत्सम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? कौन सा तद्भव शब्द है? तद्भव शब्द पूछा है। और यहाँ पर तद्भव शब्द देखो दिया है प्रॉपर्टी तो पीठिका, पश्चाताप, यहाँ पर जिसका जवाब ए आ रहा है बिल्कुल सही है। पंख जो आपका है ये आपका क्या है आपका, ये आपका तद्भव शब्द है। और इसका जो तत्सम बनता है वो आपका बनता है पा और खा का परिवर्तन हो जाता है छा, इसका तत्सम बनता है पक्ष होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, पय का समानार्थी शब्द निम्नलिखित में से कौन है? पय का समानार्थी शब्द, और पय का समानार्थी यहाँ पर दूध है, सुधा है, अमीय और आपका काल। और जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका ए नंबर दूध, ये आपका कह सकते हैं ये आपका इसका पर्यायवाची है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनेकार्थक शब्द है? अनेकार्थक शब्द जिसके अनेक अर्थ निकल सकते हों, काल, शुल्क, संगठन, लोकतंत्र। और काल यहाँ पर बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, वेरी गुड। ऑप्शन आपका ये हो जाएगा काल। देखिए काल के अनेकार्थक शब्द होते हैं जैसे समय, मृत्यु, यमराज, अकाल, अवसर, ये सभी आपके काल शब्द के अनेकार्थक शब्द हैं, ठीक है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, होनहार वीरवान के होत चीकने पात का अर्थ क्या है? होनहार वीरवान के होत चीकने पात, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है इस समय। और सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट कि होनहार के लक्षण उसके विकास की प्रथम अवस्था से ही दिखने लगते हैं। हाँ बिल्कुल सही है, आपको ऑप्शन आपका ये हो जाएगा, पहला ही हो जाएगा। जो होनहार जो बच्चे होते हैं वो बचपन से ही उनको दिखाई, उन, मतलब उनके गुण का दिखाई देना दिखने लगता है, ठीक है। यहाँ पर आपका ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि मांगना किस मुहावरा का, किस मुहावरा का अर्थ है? मांगना, मांगना का मुहावरा पूछा गया, सिर्फ एक शब्द है और इसका देखो अर्थ पूछ लिया है मांगना, तो इसका होता है मुंह फैलाना, ठीक है। ऑप्शन आपका यह हो जाएगा मुंह फैलाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन शुद्ध वाक्य है? कौन शुद्ध वाक्य है?
माँ बच्चे को दूध पिला रही है। अच्छा, ये तो सही लग रहा है, देखते हैं फिर भी। राधा उपवन में नाच रही है, कृष्ण वृंदावन में बंसी बजा रहे हैं, वृंदावन ततो तपो स्थली है। यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा, माँ बच्चे को दूध पिला रही है, ये आपके यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर राधा उपवन में नाच रही है, इसका शुद्ध रूप अगर होना चाहिए कि राधा उपवन में नाच रही है, राधा उपवन में नाच रही है। यहाँ पर नाच कर देखो लिखा था, है ना, गलती में है, कहीं ना कहीं गलतियाँ आपकी जरूर मिल जाएंगी। इसी प्रकार देखा जाए कृष्ण वृंदावन में बंसी बजा रहे हैं, इसका शुद्ध हो जाएगा कृष्ण वृंदावन में बंसी बजा रहे हैं, कृष्ण वृंदावन में, में बंसी, बंसी बजा रहे हैं। यहाँ पर ये भी आपका वृंदावन थोड़ा सा कोई परिवर्तन, कृष्ण, कृष्ण वृंदावन में बंसी बजा, यहाँ पर बंसी बजा रहे हैं भाई, ये भी आपका सही है यहाँ पर। ठीक है, ये भी आपका सही है, कृष्ण वृंदावन में बंसी बजा रहे हैं। दो आपका ए और बी, ये भी आपके यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, ए और सी, सॉरी ए और सी दोनों ही सही है यहाँ पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन शुद्ध वाक्य है, कौन शुद्ध वाक्य है। चलिए यहाँ पर चारों ऑप्शन देखना पड़ेगा भाई। ठीक है, हो सकता है कभी-कभी दो दो ऑप्शन आपके सही होते हैं। तो यहाँ पर आपका दिया गया है कि वे पास हैं और ये दूर, वे पास हैं और ये दूर। दूसरा देखते हैं, वह खिड़की से बराबर देख ताक रहा है, तो ये तो गलत लग रहा है। वह आया पर गया नहीं, मथुरा तीनों लोकों से न्यारी, न्यारी होना चाहिए। यहाँ पर ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, वे पास हैं और ये दूर। ठीक है, देखो यहाँ पर वह आया पर गया नहीं, यहाँ पर जैसे बी नंबर देखते हैं कि वह खिड़की के बराबर देख ताक रहा है, वह खिड़की के बराबर देख रहा है, ये आपका होना चाहिए, तो ये गलती है। वह आया पर गया नहीं, वह आया पर गया नहीं, यहाँ पर आपका होना चाहिए वह आया फिर गया नहीं, ये आपका होना चाहिए। मथुरा तीनों लोकों से न्यारी, क्या होता है, न्यारी होता है, बड़ी यहाँ पर होना चाहिए ना। इस प्रकार से यहाँ पर सिर्फ जो आपका है वो आपका ए नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि दही बड़ा में कौन सा समास है। आंसर आपको दिख गया है दही बड़ा। दही बड़ा में आपका हो जाएगा दही बड़ा में आपका द्वंद्व समास है, ठीक है। यहाँ पर दही बड़ा को अगर तोड़ा जाता है तो दोनों ही अर्थ निकलते हैं, दोनों ही अर्थ निकलते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर विग्रह अगर किया जाएगा तो दोनों ही प्रधान आ जाएगा और दोनों दोनों के बीच के आपका और चिन्ह मिल जाएगा और यह कह सकते हैं या जैसा शब्द मिल जाएगा, ठीक है। दही में दही बड़ा, दही और बड़ा, इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पर आपका ये नंबर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि शिव शिवपर्ण में कौन सा समास है? शिव शिवपर्ण में कौन सा समास है? तो यहाँ पर शिवपर्ण अर्थात शिव के लिए अर्पण, शिव के लिए अर्पण, और ये शब्द आपका बनेगा तत्पुरुष समास में, ठीक है। ऑप्शन आपका हो जाएगा ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, करुण रस का एक वाक्य बताइए। करुण रस का यहाँ पर उदाहरण बताना है, कौन सा करुण रस का उदाहरण है? करुण रस तो राम के प्रति दशरथ का विलाप, सीता का वनवास, राधा का कृष्ण से मिलन, लड़ाई की भेरी घोष। तो यहाँ पर देखो करुण रस आपका यहाँ पर कौन हो जाएगा? ये वाला हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि फूले का सकल मही छाई में कौन सा अलंकार है? फूले कास सकल मही छाई, तो यहाँ पर फूले का सकल मही छाई में जो आपका अलंकार है वो कौन है? और यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी नंबर उत्प्रेक्षा अलंकार है, ठीक है। उत्प्रेक्षा अलंकार है, जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना की जाए वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, ठीक है। फूले कास सकल मही छाई में उत्प्रेक्षा अलंकार है। यहाँ वर्षा ऋतु के बाद शरद के आगमन का वर्णन हुआ है। शरद ऋतु में कास के कह सकते हैं खिले हुए फूल ऐसे मालूम होते हैं जैसे वर्षा ऋतु का बुढ़ापा प्रकट हो गया हो, ठीक है। तो यहाँ पर कास के जो फूल है अर्थात उपमेय है, वर्षा ऋतु के बुढ़ापे अर्थात उपमान की संभावित कल्पना की जा रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर अगला पूछा गया है यहाँ पर कि जब पंक्ति में एक ही शब्द की आवृत्ति हो किंतु अर्थ अलग अलग हो, शब्द एक हो और अर्थ अनेक हो, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? जब पंक्ति में एक ही शब्द की आवृत्ति हो, आवृत्ति मतलब यहाँ पर दिया है एक शब्द कई बार आए किंतु अर्थ अलग अलग हो, ठीक है। अगर एक शब्द होता अर्थ अलग होते तो दूसरा होता, यहाँ पर एक ही शब्द की आवृत्ति दे दिया है, ये आपका होता है यमक अलंकार, ठीक है। क्या होता है? यमक अलंकार होता है। और अगर शब्द एक होता और उसके अर्थ अनेक हो जाते तो फिर आपका श्लेष हो जाता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि दोहा और चौपाई कौन से छंद हैं? दोहा और चौपाई कौन से छंद हैं?
दोहा और चौपाई, दोहा और चौपाई ये आपके कैसे हैं, इनमें हम लोग मात्राएं गिनते हैं, इसका मतलब ये क्या है आपके मात्रिक छंद है, ठीक है, मात्रिक छंद है। ऑप्शन आपका यहाँ पर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किसमें उपसर्ग नहीं है, किसमें उपसर्ग नहीं है। उपकार में भी है, उपकरण में भी है, अपकार में भी है, लेकिन सुखी में नहीं है। ऑप्शन आपका यहाँ पर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, अध्यापिका में कौन सा प्रत्यय होगा? अध्यापिका क्या हो जाएगा भाई? अध्यापिका, ई का ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ई का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर, क्वेश्चन आपसे है कि निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग शब्द है? कौन सा पुल्लिंग शब्द है? तिहत्तर का जवाब पुल्लिंग शब्द पूछा है और यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा रोटी, कोयल की बोली, कविता और गीत। पुल्लिंग शब्द आपका हो जाएगा गीत, ठीक है। गीत कैसे नहीं, गीत कैसा है, है ना, हमने बताया था कैसा और कैसे से आंसर आपका निकाला जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना मुंशी प्रेमचंद की है? कौन सी रचना मुंशी प्रेमचंद की रचना है यहाँ पर? तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन आपका है, रंगभूमि, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं, रंगभूमि ये आपके मुंशी प्रेमचंद की रचना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि सुरेंद्र में कौन सी संधि है? सुरेंद्र में कौन सी संधि है? सुरेंद्र में कौन सी संधि है? और सुरेंद्र यहाँ पर कह सकते हैं, सुरेंद्र में आपकी हो जाएगी गुण संधि। क्या हो जाएगा? एक ही मात्रा है और ये आपको हो जाएगा गुण संधि, ठीक है। हमने बताया था ए या कह सकते हैं जब ओ होता है, ठीक है, ए या ओ होता है तो आपको गुण संधि होता है, ठीक है। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सज्जन का संधि विच्छेद होगा? सज्जन, और सज्जन का जो आपका हो जाएगा भाई कौन सा? सज्जन अर्थात सत धन जन, क्या बनेगा? सत धन जन, और सत धन जन अर्थात ऑप्शन आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, सत धन जन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि जो दूसरे पर अभियोग लगाए उसे क्या कहा जाता है? जो दूसरे पर अभियोग लगाए, जो दूसरे पर अभियोग लगाता है उसे हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं अभियोगी। क्या बोलते हैं? अभियोगी बोलते हैं, याद रखिए। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा अभियोगी, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं क्वेश्चन, अच्छा दोष लगाने वाले को, दोष खोजने वाले को छिंदरान्वेषी बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि गुरु शिष्य को पाठ पढ़ाता है में कौन सी क्रिया है? गुरु शिष्य को पाठ पढ़ाता है, कौन सी क्रिया होगी?
गुरु शिष्य को पाठ पढ़ाता है, तो प्रेरणा तो हो नहीं सकता है, द्वितीय प्रेरणा तक भी नहीं है, अर्थात गुरु शिष्य को पाठ, शिष्य भी हो गया पाठ भी हो गया, द्विकर्मक क्रिया, ऑप्शन आपका यहाँ पर से हो जाएगा द्विकर्मक क्रिया हो जाएगा, ठीक है, जिसमें दो कर्म आपके कह सकते हो वो आपका होता है, ठीक है, एक प्रथम कर्म प्रधान या मुख्य होता है, ठीक है, पाठ मुख्य कार्य है और शिष्य यहाँ पर गौण कार्य है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है आपसे कि आकर्षण का विलोम निम्नलिखित में से कौन है? आकर्षण का विलोम, चलिए आकर्षण का विलोम क्या बनता है भाई? तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा आकर्षण का विलोम आपका हो जाएगा विकर्षण, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा विकर्षण हो जाएगा, ठीक है, विकर्षण हो जाएगा। विसर्जन का विलोम आवाहन होता है, अपकर्षण का, अपकर्ष का विलोम उत्कर्ष होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया आंधी आई और पानी बरसा में कौन सा अव्यय है? आंधी आई और पानी बरसा, आंधी आई और पानी बरसा, तो यहाँ पर आपका और शब्द आया जो कि आपको समुच्चय को दर्शा रहा है, अर्थात ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा समुच्चय बोधक आपका अव्यय है, ठीक है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन अनुरक्त का सही विपरीत शब्द है? अनुरक्त का विपरीत, अनुरक्त का विपरीत क्या बनता है? तो अनुरक्त का विपरीत बनता है आपका विरक्त बनता है, ठीक है, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा विरक्त बनता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन भिन्न है? देखिए इनमें से कौन आपका भिन्न है यहाँ पर, अंक, गणना, गिनती, लेखा। और जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका बिल्कुल इजी है, लेखा शब्द आपका यहाँ पर इन चारों में से क्या है, भिन्न है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया आपसे कि अनुरक्ति, आसक्ति, विरक्ति व प्रेम में कौन भिन्न है? अनुरक्ति, आसक्ति, विरक्ति और प्रेम, इनमें से जो भिन्न है वो आपका कौन सा है? तो यहाँ पर अनुरक्ति, आसक्ति, प्रेम ये आप कह सकते हैं एक है, लेकिन विरक्ति ऑप्शन सी ये आपको कह सकते हैं एक दूसरे के समानार्थी शब्द हो जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से विरक्त का आशय होता है उदासीनता, ये कह सकते हैं खिन्नता, इस कारण से आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि उसने अपने आप को धोखा दिया, इस वाक्यांश के अपने आप शब्द में कौन सा सर्वनाम है? अपने आप, यहाँ पर जो सर्वनाम है वो कौन सा है? अपने आप। अब मतलब जो अपने के लिए प्रयोग करते हैं आप, वो आपका निजवाचक होता है। क्या होता है? निजवाचक होता है, तो जिसका जवाब सी है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि रीता धीरे धीरे चली, वाक्यांश में धीरे धीरे शब्द में किस क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है? धीरे धीरे, कई बार बताया आपको, धीरे धीरे, तो यहाँ पर ये रीति आएगा, ठीक है, क्या आएगा? रीतिवाचक हो जाएगा, धीरे धीरे, ठीक है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है, बंदहु गुर पद पदुम परागा सुरुचि सुवा सुवास सरस अनुरागा में कौन सा छंद है? में कौन सा छंद है? तो बंदा हूँ गुर पद पदुम परागा, अगर चाहे तो मात्रा आप लगा सकते हैं, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह पंद्रह सोलह, सोलह इसमें सोलह उधर। यहाँ पर आपका ऑप्शन आपका ये हो जाएगा चौपाई। यहाँ पर क्या है आपका? चौपाई है। चौपाई क्या होती है? चौपाई एक सममात्रिक छंद है और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, ठीक है। और अंत में जो होता है वो जगण और तगण होता है, ठीक है। तो जगण और तगण से देखा जाए तो यहाँ पर आपका जवाब आपका हो जाएगा कौन सा? यहाँ पर चौपाई हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित वाक्यों में से एक सकर्मक क्रिया का वाक्य है। सकर्मक मतलब क्रिया साथ में हो, क्रिया क्या हो? साथ में हो। रमेश अपना हाथ खुजाता है, रीता पढ़ती है, वह आता है, संगीता अपना हाथ खुजाता है, क्या खुजाता है? हाथ खुजाता है। इसका मतलब है कि इसमें आपकी कर्म है, ठीक है। कौन सा? ए नंबर आपका हो जाएगा, ये वाला इसमें आपका यहाँ पर कर्म है, ठीक है। इस कारण से ये सकर्मक क्रिया हो जाएगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, जिस समास में पहले या बाद कोई भी पद प्रधान नहीं हो उसे क्या कहेंगे? जिस समास में पहले या बाद का कोई भी पद प्रधान ना हो उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग बोलते हैं बहुव्रीहि समास। क्या बोलते हैं भाई? बहु बहुव्रीहि समास बोलते हैं, ठीक है। और बहुव्रीहि समास जो होते हैं लगभग देखा जाए कि भगवानों के नाम ज़्यादा आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, रसराज किस रस को कहा जाता है? रसराज किस रस को कहा जाता है? रसराज किस रस को कहते हैं? तो ये कहते हैं आपके श्रृंगार रस को। ऑप्शन आपका ये हो जाएगा, श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि हर गीतिका के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? हर गीतिका, हर गीतिका के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? देखो गीतिका अगर होता तो छब्बीस होती हैं, हर गीतिका में आपकी अट्ठाईस होती हैं, याद रखिएगा। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, हर गीतिका में कितने होती हैं? अट्ठाईस मात्राएं होती हैं, ठीक है। और सोलह और बारह में यति होती है, ठीक है, समात्रिक ये भी होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, मैं काम से जा रहा हूँ वाक्य में से का कारक चिन्ह कौन होगा? मैं काम से जा रहा हूँ, से शब्द जो है, ये जो से शब्द है ये संबंध को दर्शाएगा, किसको दर्शाएगा? मैं काम से जा रहा हूँ वाक्य में से का कारण कौन सा हो जाएगा? मैं काम से जा रहा हूँ, या कह सकते हैं मैं काम से जा रहा हूँ से कारण प्रथमा कर्ता ने द्वितीय कर्म को तृतीय करण से, यहाँ पर करण हो जाएगा भाई, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा करण कारक हो जाएगा। ठीक है, से शब्द आपका करण में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि कार्य की निश्चितता तय न कर पाना इस वाक्य के एक शब्द में कहे जा सकते हैं। कार्य की निश्चितता तय न कर पाना इस वाक्य के एक शब्द में कह सकते हैं, अर्थात कार्य की निश्चितता तय न कर पाना, इसका एक शब्द जो बनेगा ये शब्द आपका बन जाएगा ऑप्शन ए किंकर्तव्य विमूढ़, ये आपका होता है, इसका कह सकते हैं मतलब इसे कम शब्दों में बोला जा सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर कि दिए गए शब्दों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? और शुद्ध वर्तनी यहाँ पर दिया है आपका सर्वोत्तम, संसारिक, कीर्ति और आपका सच्चिदानंद। और जवाब यहाँ पर आपका सभी का सही होना चाहिए, ये क्वेश्चन हमने पढ़ाया भी है। यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा सच्चिदानंद, ये आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, सच्चिदानंद आपका बिल्कुल यहाँ पर सही है। सर्वोत्तम किस प्रकार से लिखा जाता है? तो यहाँ पर देखो ता में ऐसे डैश होना चाहिए, सांसारिक होता है और कीर्ति में छोटी की मात्रा होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में कौन सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है? सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है तो भारती, शारदा, इला, लेकिन पिनाक ये आपका कह सकते हैं, पिनाक ये इसका नहीं है, पिनाक, कमान, चाप, ये आपके धनुष के होते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन आपके यहाँ पर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपसे यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? कौन सा शब्द शुद्ध है? कौन सा शब्द शुद्ध है यहाँ पर? निश्चल है और शशिभूषण है, सभ्यता है, प्रक्रिया, प्रतिक्रिया। देखिए ऑप्शन आपका यहाँ पर निश्चल आपका बनेगा ये नंबर यहाँ पर निश्चल। ठीक है, और शशिभूषण, इनमें से गलतियाँ देखा जाए तो शशिभूषण होता है। ठीक है, साम्य होता है और प्रतिक्रिया होता है। ठीक है, इस प्रकार से ये तीनों आपके सही हो सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो अत्यंत कष्ट से निवारित किया जा सके के लिए शब्द बताना है। जो अत्यंत कष्ट से निवारित किया जा सके, इसे हम लोग बोलते हैं दुस्साध्य। क्या बोलते हैं? दुस्साध्य बोलते हैं। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा दुस्साध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से एक प्रत्यय से किस शब्द का निर्माण हुआ है? एक प्रत्यय, एक प्रत्यय जो आपका है वो किसमें है?
तो लौकिक, बिल्कुल ए, ए नंबर है लौकिक, लौकिक में आपका एक प्रत्यय आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किस उपसर्ग से स्वागत शब्द का निर्माण हुआ है? उपसर्ग पूछा है आपसे, उपसर्ग अर्थात स्वागत का अगर हम लोग विग्रह करें, ठीक है, स्वागत का अगर विग्रह करें तो सुधन आगत होता है, इसका मतलब ऑप्शन आपका बी हो जाएगा सु। यहाँ पर सु आपका क्या है, आपका स्वागत में उपसर्ग आपका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे भिन्न शब्द है? कौन सबसे भिन्न शब्द है? रोष, अमरस, तैस और क्रूर। रोष, अमरस और तैस ये एक शब्द है, लेकिन क्रूर शब्द आपके यहाँ पर अलग हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, ठीक है। क्रूर का अर्थ होता है निर्दय होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पानी गए न उबरे मोती मानुषून किसकी रचना का वाक्य है? पानी गए न उबरे, ये आपके जो अलंकार पढ़े थे, अलंकार में बताया गया था, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुषून। यहाँ पर पानी के अर्थ तीन हो जाते हैं, अर्थात शब्द एक अर्थ नेक अर्थात श्लेष। ये श्लेष अलंकार का उदाहरण है। और ये कह सकते हैं कि जो रचना की है ये किसने किया है, तो आपके रहीमन जी ने की है, है ना। पूरा आपने पढ़ा रहीमन पानी राखिए, तो उसी से आपका है ये नंबर आपका हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये टेस्ट आपका यहाँ पर कंप्लीट होता है, ठीक है। अच्छे क्वेश्चन थे और ये क्वेश्चन आपके पूछे हुए थे, 2018 में क्वेश्चन पूछा गया था बीएड एग्जाम में, तो इस प्रकार से है। और जो बच्चे जुड़े हुए हमारे टेलीग्राम से उनको ये पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, तो आप पीडीओ भी पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप लोग शेयर करिए, जहाँ ज़रूरत होती है पीडीएफ का हम आपको पीडीएफ दे देते हैं, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।